हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आईपीसी के section 452 के बारे में, यानी आईपीसी के section 452 से हम कैसे बच सकते हैं या बचने के क्या-क्या उपाय हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी बारे में जानेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है Rahul Singh और आप देख रहे हैं AdvoHelpus. दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की वीडियो मैं अक्सर आपके लिए लाता रहता हूँ। सो दोस्तों, ये तो हम लोग जानते हैं कि भारत एक संवैधानिक देश है, जहां पर व्यवस्था कायम रखने के लिए संविधान द्वारा कानून बनाए गए हैं। देश में आए दिन आपराधिक घटनाएं होती रहती हैं, लेकिन सभी को इससे संबंधित धाराओं का पता नहीं होता है कि उस व्यक्ति को किस धारा के अंतर्गत कार्रवाई करनी होगी। इसके अलावा यदि वह कार्रवाई करता है तो अपराधी को क्या दंड प्रावधान इस घटना के अंतर्गत रखा गया है या किसी को पता नहीं होता है, जिसके लिए कोर्ट के पास कचहरी में एडवोकेट्स होते हैं या फिर आप किसी अन्य वकील से भी इससे संबंधित सलाह ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जब कोई भी व्यक्ति बिना किसी अनुमति के घर में घुसने या फिर उस पर हमला करके उस पर चोट पहुँचाने या फिर किसी व्यक्ति पर दबाव बनाने का प्रयास करता है तो उस व्यक्ति पर किसी एक अवधि के लिए कारावास की सज़ा का प्रावधान रखा गया है तथा इसे सात वर्षों तक बढ़ाया भी जा सकता है। इसके अलावा आपराधिक आर्थिक दंड के लिए भी उत्तरदायी होगा। यहाँ पर आपको बता दें कि यदि कोई भी व्यक्ति बिना अनुमति के किसी के घर में घुसने की कोशिश करता है या फिर उस पर चोट पहुंचाने के लिए हमले की तैयारी करता है या फिर हमला भी कर देता है तो उसे सात साल की कारावास प्लस आर्थिक दंड का नियम भी बनाया गया है। यह एक गैर जमानती संज्ञेय अपराध की श्रेणी में होता है। साथ ही में यह किसी भी न्यायाधीश द्वारा विचारणीय होता है। यह अपराध समझौते करने योग्य नहीं होता है, क्योंकि समझौते के बावजूद भी इसमें झगड़े की स्थिति बनी रहती है। दोस्तों, भारतीय दंड संहिता में उल्लेखित dhara 452 में अपराध बहुत ही संगीन माना गया है, जिसमें कारावास की भी सजा का प्रावधान बनाया गया है तथा इसके लिए हम लोग जानते हैं कि सात वर्ष तक की सजा को बढ़ाया जा सकता है। इस अपराध के तहत कारावास की सजा के साथ साथ आर्थिक दंड भी दिया जा सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि यदि आपके खिलाफ कोई आईपीसी के section 452 के अंतर्गत एफआईआर दर्ज है तो सबसे पहले आपको किसी वकील से सलाह लेनी चाहिए और उनको सारी बातें बतानी चाहिए। यहाँ पर एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी डॉक्टर के पास जाइए या फिर आप अपने किसी वकील के पास जाइए तो उनको सारी बातें बतानी चाहिए, उनसे कुछ भी छिपाना नहीं चाहिए। कभी-कभी क्या होता है कि लोग अपने वकील से ही कुछ बातें छुपा लेते हैं, जिसके कारण उनको आगे मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर अगर आपके खिलाफ कोई आईपीसी के section 452 के अंतर्गत एफआईआर दर्ज है तो आपको सबसे पहले अपने वकील से मिलना चाहिए। यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखिए कि अगर कोई व्यक्ति आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराता है कि आपने उनको उनके घर में घुस के मारा, तो अगर आस पड़ोस में कोई सीसीटीवी कैमरा लगा है तो उसकी आप फुटेज लगा सकते हैं। अगर आपको मिल जाती तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पक्ष में कोई सबूत हैं या कोई गवाह है तो, तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं एफआईआर को क्वैश कराने के लिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि दो पक्षों में लड़ाई होती है और कोई भी व्यक्ति किसी के घर में घुसकर किसी को नहीं मारता है, लेकिन फिर भी लोग जानबूझकर चार सौ बावन के अंतर्गत एफआईआर दर्ज करा देते हैं कि उन्होंने हमें घर में घुसकर मारा, जबकि वास्तविकता ये होती है कि थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़ा होता है। तो ऐसे में क्या है, अगर आप कोई सीसीटीवी फुटेज ले सकते हैं, आपके पास ऐसा कोई सबूत है तो आप लगा सकते हैं, कोई आपके पास रिकॉर्डिंग है, किसी ने कोई वीडियो क्लिप बना ली है तो उसको आप लगा सकते हैं, या फिर ऐसी अगर कोई संभावना है तो अक्सर आजकल क्या होता है कि अगर कहीं भी थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़ा या कुछ भी होता है मारपीट, तो क्या होता है लोग वीडियो रिकॉर्ड करने लगते हैं। तो अगर आपको कोई ऐसी वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाती तो उसको आप सबूत के तौर पर पेश कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको घबराना नहीं चाहिए, आपको किसी अच्छे वकील से मिलना चाहिए और उनको सारी बातें बताना चाहिए। चार सौ बावन की एफ I R जब दर्ज होती है तो इसमें जो है बेल आसानी से हो जाती है, बहुत ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। जब ट्रायल चलता है तब की तब देखा जाता है क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन बेल इसमें आसानी से हो जाती है। तो इन सारी बातों का ध्यान रखिए। अगर कोई ऐसी एफआईआर दर्ज है और अगर आपके पास कोई सबूत हैं तो आप डायरेक्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं एफआईआर को क्वैश कराने के लिए। और अगर आपको लगता है कि आपकी गिरफ्तारी हो सकती है इसमें, तो आप अग्रिम जमानत के लिए भी हाई कोर्ट जा सकते हैं, जहां से आपको राहत मिल जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके खिलाफ किसी ने एफआईआर दर्ज करा दी है और आपके सारे राइट्स ख़त्म हो गए हैं। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं इस धारा से बचने के लिए, लेकिन सभी मामलों में, चूँकि सभी मामलों में कंडीशन अलग-अलग होती है, इसलिए एक मुकदमे को लेकर के बता पाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए दो पक्षों में किस बात को लेकर के लड़ाई झगड़ा हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आपके खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज करवाता है तो आपको भी यहाँ चाहिए कि आप भी उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराएँ। ऐसे में क्या होता है कि कभी-कभी लोग एक दूसरे से समझौता कर लेते हैं या उसमें पैरवी ज़्यादा नहीं करते हैं, तो क्या होता है मामला रफा-दफा होने की कोशिश होती है। लेकिन अगर आपके खिलाफ किसी ने एफआईआर दर्ज कराई है लड़ाई झगड़े में और आपने उसके खिलाफ कुछ भी कार्रवाई नहीं की है तो आपको यहाँ पर पछताना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका तो पैसा खर्च होगा और उसका ना तो कोई पैसा खर्चा होगा और यहाँ पर आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। तो ऐसी अगर कोई कंडीशन है, वह व्यक्ति आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराता है तो यहाँ पर आपको भी उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करानी चाहिए, ठीक है। और अगर कोई यहाँ पर ऐसी कंडीशन है तो आपको अपने वकील से मिलना चाहिए और उनको सारी बातें बतानी चाहिए, आपको यहाँ पर राहत मिल जाएगी। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।